नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे Rashifal Dham यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तुला राशि फल के बारे में कि यह दिन तुला राशि वालों के लिए कैसा रहेगा, किन किन चीज़ों से इनको फायदा होगा और किन चीज़ों से इनको सावधान रहना होगा, इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी, करियर कैसा रहेगा, बिजनेस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ्य की महत्वपूर्ण जानकारी हम आपको इस वीडियो में देंगे और साथ में बताएंगे कि आपका शुभ रंग और शुभ अंक क्या है। दोस्तों, वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाय भी बताएंगे जिससे आप अपने दिन को अच्छा और बेहतर बना सके। दोस्तों, आपकी भी राशि तुला है तो इस वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करें और इसे अंत तक जरूर देखें। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में नोटिफिकेशन बेल को दबा दें जिससे समय समय पर हमारी नई वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं कैसा रहेगा तुला राशि वालों के लिए आज का दिन। सबसे पहले बात करते हैं क्या आज आपके लिए पॉजिटिव रहने वाला है। दोस्तों, आप वर्तमान गतिविधियों के अलावे दूसरों क्षेत्रों में भी रुचि लें, इससे आपको नई नई जानकारियाँ मिलेगी। साथ ही रचनात्मक कार्य में भी कुछ समय जरूर व्यतीत करें, आप सकारात्मक महसूस करेंगे। युवा व्यक्तिगत और व्यवहारिक गतिविधियों में बेहतर तालमेल बनाकर रखें। तो किसी प्रभावशाली व्यक्ति से मुलाकात रंग लाएगी और महत्वपूर्ण अवसर भी सुलभ होंगे। निजी रिश्तों में मधुरता बनाए रखने में आपका विशेष प्रयास रहेगा। वरिष्ठ व्यक्तियों के मार्गदर्शन व परामर्श आपको कोई निर्णय लेने में मदद मिलेगी। यह समय आत्ममंथन करने का है। आपका समझदारी पूर्ण व्यवहार नुकसान को भी फायदे में परिवर्तन करने में समक्ष रहेगा। अगर किसी को पैसा उधार दिया है तो उसकी वापसी लेने के लिए समय बहुत ही अनुकूल है। आज आपके लिए गृहस्थी बहुत ही अनुकूल है। अपनी प्रबल इच्छा शक्ति और आत्मविश्वास के सहारे आप कई महत्वपूर्ण कार्यों को भी पूरा करने में समर्थ रहेंगे। धर्म कर्म के मामले में भी रुचि बनी रहेगी। दोस्तों, आज किसी खास व्यक्ति के साथ वार्तालाप होगा। आपके आत्मविश्वास और मनोबल में वृद्धि होगी। फाइनेंस संबंधी कार्यों को पूरा करने में ज्यादा सतर्क रहें। संतान की शिक्षा को लेकर की गए प्रयास सफल रहेंगे। जनसंपर्क का दायरा बढ़ेगा। कोई मुश्किल राह आसान होने से संतुष्ट का भाव रहेगा। गृहस्थी आपके पक्ष में है। दैनिक कार्य सुगमता से संपन्न होते जाएंगे। युवाओं को अपने करियर से संबंधित कोई उपलब्धि हासिल हो सकती है। सिर्फ आपको प्रयासरत रहने की जरूरत है, आपको अवश्य सफलता प्राप्त होगी। कोई भी काम करने से पहले उसके लिए योजना अवश्य बनाएं, इससे आप गलती से बचेंगे। पारिवारिक और व्यक्तिगत गतिविधियों के व्यवस्थित रखने के लिए कुछ योजना बनाएंगे और दोस्तों आपको कामयाबी भी मिलेगी।
दोस्तों, आपके नेगेटिव की बात करें तो अधिक व्यस्तता की वजह से थकान महसूस करेंगे। इस समय किसी भी प्रकार का अतिरिक्त काम अपने हाथ में न लें, क्योंकि इसकी वजह से आपके व्यक्तिगत कार्य में रुकावटें आएगी। वाहन से जुड़ा कोई बड़ा खर्चा सामने भी आ सकता है। युवा वर्ग को अपने किसी लक्ष्य की प्राप्ति करने के लिए बहुत अधिक मेहनत करने की जरूरत है, इसलिए व्यर्थ की गतिविधियों में समय नष्ट न करें। निवेश संबंधी कार्यों को स्थगित ही रखें। दोस्तों, ध्यान रखें कि ज़्यादा वसूलों और सिद्धांतों पर अडिग रहना भी कार्य में रुकावटें डाल सकता है। इस समय अनुसार अपने व्यवहार में भी परिवर्तन लाएं। कुछ लोग आपका अहित करने का प्रयास करेंगे, लेकिन सफल नहीं हो पाएंगे। रुपए पैसे के मामलों को बहुत सावधानी पूर्वक निपटाएं। आप किसी मुसीबत में पड़ सकते हैं। जल्दबाजी में कोई भी निर्णय न लें। कुछ लोग आपके खिलाफ अफवाह फैलाने की कोशिश करेंगे, लेकिन आवेश में न आकर शांतिपूर्ण तरीके से काम करें। दोस्तों, कुछ अप्रत्याशित खर्चे सामने आएंगे जिनमें कटौती करना संभव नहीं होगा। हालांकि आप अपने समाज से सकारात्मक परिस्थितियों में नियंत्रण पा लेंगे। इस समय का इस बात का जरूर ध्यान रखें कि अपनी इच्छा पूर्ति के लिए किसी भी प्रकार का खतरा न उठाएं। दोस्तों, आपके व्यवसाय में व्यावसायिक गतिविधियां सामान्य ही रहेंगे। इस समय कार्य क्षेत्र में आपकी उपस्थिति रहना जरूरी है, क्योंकि किसी कर्मचारी की लापरवाही की वजह से दिक्कतें आ सकती है। नौकरी पेशा लोगों को अपना कोई टारगेट हासिल करने के लिए और अधिक मेहनत करने की जरूरत है। व्यवसाय में आप उन्नति के लिए नए मार्ग और नए विकल्पों की तलाश करें और काफी हद तक सफलता भी मिलेगी। किसी कर्मचारी की वजह से कोई नुकसान हो सकता है, लेकिन तनाव लेने से परिस्थितियां और बिगड़ेगी, इसलिए शांतिपूर्ण तरीके से समस्या का हल निकालें, तभी आप सफलता पा सकते हैं। दोस्तों, व्यवसाय में परिस्थितियां कुछ बेहतर होगी। पिछले काफी समय से कोई रुका हुआ काम पूरा हो सकता है। ध्यान रखें कि कोई सहयोगी के साथ मनमुटाव होने से उसका असर आपकी कार्यप्रणाली पर भी पड़ेगा। नौकरी पेशा लोगों के लिए ऊपर कार्यभार की अधिकता रहेगी। क्षेत्र में इस समय वर्तमान गतिविधियों पर ही अपना ध्यान रखें। किसी भी नई योजना को पूरा करने के लिए समय अनुकूल है। हालांकि आपके द्वारा कार्यप्रणाली में लाया गया परिवर्तन उचित साबित होगा। दोस्तों, अगर आपने कोई नया काम शुरू किया है तो अभी बहुत अधिक धैर्य और मेहनत की जरूरत है। मीडिया, कंप्यूटर, इंटरनेट आदि से जुड़े व्यवसाय में विस्तार होने की संभावना है। विशिष्ट व्यक्तियों के सहयोग से आपका कोई रुका हुआ या विलंबित काम संपन्न हो सकता है। इस समय नौकरी और व्यवसाय संबंधी गतिविधियों को अनुकूल बनाए रखने के लिए अधिक प्रयासों की जरूरत है। उच्च अधिकारियों के साथ बातचीत करते समय नकारात्मक शब्दों का प्रयोग ना करें, अन्यथा कोई लक्ष्य आपकी आंख से ओझल हो सकता है। दोस्तों, कार्य क्षेत्र में कोई भी निर्णय बहुत ही सावधानी से लें। छोटी सी गलती या चूक की वजह से ज़्यादा नुकसान हो सकता है, लेकिन सहकर्मी और स्टाफ के सहयोग से आपको मदद भी मिलेगी। किसी सहयोग के साथ काम को लेकर तनाव रह सकता है। दोस्तों, आपकी लव लाइफ की बात करें तो पति पत्नी के बीच उचित सामंजस्य बना रहेगा। घर का वातावरण सुखनुमा रहेगा। प्रेम रोमांच के मामले में आप खुद को भाग्यशाली महसूस करेंगे। परिवार के साथ हास्य प्रयास और मनोरंजन में समय व्यतीत होगा। युवा वर्ग प्रेम संबंधों को लेकर काफी गंभीर और ईमानदार रहेंगे।
व्यक्तिगत और व्यावसायिक दोनों जगह से उचित सामंजस्य बना रहेगा। किसी निकट संबंधी से कोई शुभ समाचार मिलने से प्रसन्नता रहेगी। पति पत्नी में किसी बात को लेकर वापसी सामंजस्य का अभाव रहेगा। समय अनुसार अपने व्यवहार में भी बदलाव लाना जरूरी है। एक दूसरे की भावनाओं को सम्मान करें, तभी आप अपने रिश्ते को कामयाब रह सकेंगे। पति पत्नी आपसी संबंधों में ईगो न आने दें, इसका असर घर के वातावरण को भी खराब कर सकता है। प्रेम संबंध में एक दूसरे की भावना का सम्मान करना जरूरी है। दोस्तों, आपके स्वास्थ्य के बारे में बात करें तो व्यक्तिगत कार्यों की वजह से कुछ तनाव रहेगा, जिसका नकारात्मक असर आपके स्वास्थ्य पर भी पड़ सकता है। जोखिमपूर्ण कार्यों में दूरी रहें, चोट लगने की आशंका है। संयमित दिनचर्या और खानपान आपको स्वस्थ रखेंगे। दोस्तों, स्वास्थ्य संबंधी हल्की फुल्की दिक्कतें रह सकती है, जिसकी मुख्य वजह आपकी लापरवाही होगा। योगा प्राणायाम को अपनी दिनचर्या में जरूर शामिल करें, इससे आपके शरीर तंदुरुस्त और फिट रहेंगे। वर्तमान परिस्थितियों के कारण मानसिक स्थिति कुछ विचलित रहेंगे। सकारात्मक बने रहने के लिए अध्यात्म और ध्यान का सहारा लें और शांत रहें। पिछले कुछ समय से चली स्वास्थ्य संबंधी परेशानी में सुधार आएगा। सकारात्मक प्रवृत्ति के लोगों के साथ कुछ समय जरूर व्यतीत करें। दोस्तों, काम के दबाव का असर आपके स्वास्थ्य पर भी हो सकता है। इस वजह से अनिद्रा और बेचैनी की समस्या रहेगी। कुछ समय सकारात्मक गतिविधियों में भी जरूर व्यतीत करें। चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं आपके उपाय के बारे में।
दोस्तों, किसी भी तालाब, झील या नदी में मछलियां को नित्य जाकर आटे की गोलियां खिलाएं। मां लक्ष्मी को प्रसन्न करने का यह बहुत ही अच्छा उपाय है। नियमित रूप से यह जो उपाय करता है, कुछ ही दिनों में उसकी किस्मत चमक जाती है। और दोस्तों, उस दिन गाय को रोटी में गुड़ मिला के खिलाएं, आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाएंगे।
दोस्तों, आप बात करें तो आपका भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है। दोस्तों, आपका भाग्यशाली रंग हरा है और भाग्यशाली अंक चार है। दोस्तों, माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद आपको प्राप्त हो, सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय माँ लक्ष्मी जरूर लिखें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।